ये वीडियो में हम बात करेंगे Tally प्राइम में यूज़ होने वाले डिफरेंट टाइप्स के Vouchers के बारे में। तो अगर Vouchers के बारे में आपको देखना है तो गेटवे ऑफ Tally में अगर आप आओगे और वी प्रेस करोगे, आइदर यहाँ जो ऑप्शन है उसके ऊपर जाके आप क्लिक करोगे या फिर एंटर करोगे तो ये राइट साइड पे आप देख सकते हो कई सारे आपको Vouchers नज़र आ रहे हैं। अब ये वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो आठ तरह के जो वाउचर है, जो मेन वाउचर है और उसमें ज़्यादातर एंट्रीज होती है। ओके, तो वन बाय वन सारे जो Vouchers है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। पहला है एफ फोर। ओके, यहाँ पे एफ फोर आप प्रेस करोगे तो कॉन्ट्रा वाउचर आपको मिलता है। कॉन्ट्रा वाउचर आपको क्या बताता है? कॉन्ट्रा वाउचर में आप आ, वो वाली एंट्री करोगे जो बैंक टू कैश या कैश टू बैंक या बैंक टू बैंक से जुड़ी होगी। मतलब मतलब है अगर आप कैश बैंक में डिपॉजिट करते हो या फिर कैश बैंक से विड्रॉ करते हो तो आपको कॉन्ट्रा वाउचर में एंट्री करनी है। वैसे ही आपकी एक बैंक से दूसरी बैंक में आप अमाउंट ट्रांसफ़र करते हो तो वो वाले केस में भी आपको कॉन्ट्रा वाउचर यूज़ करना होता है। दूसरा जो हमारा वाउचर है वो है पेमेंट, उसकी शॉर्टकट की है एफ फाइव। पेमेंट वाउचर आपको कब यूज़ करना है तो जैसे कि इसका नाम है, जब भी कभी आप पेमेंट करोगे, अब ये जो पेमेंट होगी वो पेमेंट हमेशा कैश में या बैंक से होगी। आप या तो पेमेंट नेट बैंकिंग से या फिर बैंकिंग मोड से किसी भी तरह से करते हो या फिर कैश में पेमेंट करते हो, तो कोई भी तरह की पेमेंट होगी बिजनेस में उसके लिए आपको पेमेंट वाउचर यूज़ करना है। ओके, चलिए, वैसे ही रिसीप्ट वाउचर उससे बिल्कुल उल्टा है। रिसीप्ट वाउचर आपको कब यूज़ करना है कि जब भी कभी आपके बिजनेस में अमाउंट रिसीव होती है, या तो फिर कैश में या फिर बैंकिंग मोड से, तो किसी भी तरह से आपको इनकम रिसीव होती है, इनकम माने अमाउंट रिसीव होती है बैंकिंग या फिर कैश के मोड से, तो आपको रिसिप्ट वाउचर में एंट्री करनी है। जनरल वाउचर है हमारा F seven. Okay, general voucher मैं आपको लास्ट में डिस्कस करूंगा क्योंकि आ, कुछ और जो वाउचर मैं अच्छे से आपको समझा दूंगा, तो बाकी रहेगा जनरल, वो आपको एक्सप्लेन करूंगा मैं लास्ट में। दूसरा एक वाउचर है सेल्स वाउचर एफ एट। आपके बिजनेस में जो भी आप कुछ बेचते हो तो वो आपका जो गुड्स बेचा जाता है या फिर सर्विसेज आप प्रोवाइड करते हो उसकी एंट्री आपको सेल्स में करनी है। ओके, मीन्स बिजनेस में जो आपकी प्राइमरी एक्टिविटी होती है, ओके, जैसे समझ लीजिए आपका लैपटॉप का बिजनेस है और आप लैपटॉप बेच रहे हो तो वो वाले केस में आपकी प्राइमरी एक्टिविटी क्या हो जाती, हाँ, हो जाती है, लैपटॉप बेचना। तो जो लैपटॉप आप बेचते हो वो आपका सेल्स बोला जाएगा। अगर कोई प्रोफेशनल सर्विसेज आप प्रोवाइड करते हो तो प्रोफेशनल सर्विस भी आपकी सेल्स में उसकी एंट्री की जाएगी।
वैसे उससे बिल्कुल उल्टा है कि जब भी बिजनेस में जो भी माल आप परचेज करते हो या फिर सर्विसेज रिसीव करते हो, जो आपकी प्राइमरी गुड्स हैं या फिर सर्विस है, तो उसकी एंट्री आपको परचेज वाउचर में करनी है। तो हमने ऑलरेडी देखे कितने वाउचर देख लिए, एक contra, payment, receipt, sales and purchase. तो ऑलरेडी हमने पांच Vouchers पढ़ लिए। अभी इसमें दो और वाउचर है, उसके बारे में भी मैं बात करूंगा, और वो है ओके, देखिए एफ टेन वाला ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, एफ टेन वाला ऑप्शन आपको प्रेस करना है। तो यहाँ पे आप देखोगे क्रेडिट नोट और डेबिट नोट आपको नज़र आएगी। अब जो लोग Tally ERP 9 use करते हैं उनको पता होगा कि क्रेडिट नोट और डेबिट नोट के लिए वहाँ पे शॉर्टकट डिफरेंट थी। वहाँ पे आपको कंट्रोल एट क्रेडिट नोट के लिए यूज़ करना था और कंट्रोल नाइन था वो आपको यूज़ करना था डेबिट नोट के लिए। तो अब यहाँ पे जो शॉर्टकट है वो थोड़ी डिफरेंट है। Tally प्राइम में क्रेडिट नोट के लिए ऑल्टर एफ सिक्स है और डेबिट नोट के लिए ऑल्टर एफ फाइव है। तो पहले हम डिस्कस करेंगे डेबिट नोट के बारे में। ओके, डेबिट नोट किस लिए होती है कि जब भी आपने बिजनेस में जो परचेज की है वो परचेज आप रिटर्न करते हैं तो वो वाले केस में आपको डेबिट नोट जनरेट करनी होती है। तो वो वाले वक्त में आपको ये जो वाउचर है डेबिट नोट वाला वो यूज़ करना है। ओके, शॉर्टकट हमने ऑलरेडी आपको बता दिया है। क्रेडिट नोट आपको कब यूज़ करनी है, जब आपने जो माल बेचा था और वो माल अगर वापस आ रहा है तो वो वाले केस में भी आप, वो वाले केस में आप क्रेडिट नोट जनरेट करोगे। तो अगर आप सप्लायर हो और आपका माल वापस आया है तो आपको क्रेडिट नोट जनरेट करनी है, और अगर आप रिसिपिएंट हो, मीन्स आपने माल ख़रीदा है या फिर सर्विस ली है और वो सर्विस या माल जो आप वापस कर रहे हो तो वो वाले केस में आपको डेबिट नोट जनरेट करनी है। कई बार डिस्काउंट रिसीव्ड और डिस्काउंट गिवन के केस में भी आपको क्रेडिट नोट और डेबिट नोट रेज करनी होती है। ये डिपेंड करता है कि किस तरह से आप अकाउंटिंग करते हो। अदरवाइज जनरल वाउचर में भी कई लोग उसकी एंट्री करते हैं, तो जनरल के ऊपर भी हम अभी आएंगे। लेकिन सिंपली समझ लीजिए क्रेडिट नोट माने आपका जो बेचा हुआ माल वापस आया तो आपको क्रेडिट नोट बनाना है, और आपका खरीदा हुआ माल आप वापस बेच रहे हो किसी भी वजह से तो वहाँ पे आपको डेबिट नोट रेज करनी है। अब बात होगी जनरल वाउचर की। बाहर निकलेंगे, देखिए यहाँ पे आपको नज़र आएगा एफ सेवन इसकी शॉर्टकट की है जनरल वाउचर। जनरल वाउचर आपको कब यूज़ करना है, जब भी किसी तरह की एंट्री एडजस्टमेंट एंट्री होती है। मीन्स समझ लीजिए कि आपने किसी से माल खरीदा, आपने उधारी पे माल खरीदा, और अब ये हुआ कि उधारी पे आपने माल तो खरीद लिया, लेकिन जब उसको पेमेंट करोगे तो आप पेमेंट वाउचर में एंट्री करोगे। लेकिन कई बार ये होता है कि वो जो पार्टी है वो हमें डिस्काउंट देती है। क्या देती है? पार्टी हमें डिस्काउंट देती है जिनके पास से हमने माल खरीदा है। तो डिस्काउंट हमारी इनकम हो जाती है। तो एक आपका उसमें अकाउंट रहता है डिस्काउंट रिसीव का, और दूसरा जो पार्टी होती है वो पार्टी को आपको डेबिट करना होता है। तो अब ये वाली जो एंट्री है, ये ट्रांजैक्शन एंट्री है, उसमें कोई भी कैश की बात नहीं हुई या फिर बैंक की बात नहीं, ना कैश रिसीव होता है ना बैंक से रिसीव होता है, वैसे ही ना ही कैश से पेमेंट होता है ना बैंकिंग मोड से पेमेंट होता है। तो कैश की कोई एंट्री नहीं रहेगी, वो जनरल वाउचर में ज़्यादातर एंट्री वो की जाएगी। तो अगर जनरल वाउचर के बारे में हमें आ, सिंपल वे में आपको बताना है तो मैं ये बोल सकता हूँ आपको कि जनरल वाउचर जब भी आपको लेजर एडजस्ट करने होते हैं तो आपको जनरल वाउचर यूज़ करना है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट, जब आप Tally में एंट्री करते हो तो आपके लिए जनरल वाउचर होता है। कई तरह के जो सेटलमेंट होते हैं, टैक्स पेएबल होता है, टैक्स रिसीवेबल होता है, कई बार जीएसटी रिसीवेबल, जीएसटी पेएबल, ऐसे कुछ लेजर्स होते हैं। देन टीडीएस का जो कॉन्सेप्ट आता है वहाँ पे कई बार कई बार बैड डेट का कॉन्सेप्ट आता है कि जब आप किसी से पैसे मांग रहे हो लेकिन वो पैसे मिलने ही नहीं वाले। कुछ बैंक के प्रो बैंक के ट्रांजैक्शन होते, सॉरी बैंक के तो नहीं होंगे, लेकिन Loan से जुड़े जो ट्रांजैक्शन हो गए तो वहाँ पे एंट्री को आपको एडजस्ट करना पड़ता है Tally में, और एडजस्टमेंट के एंट्री के लिए आपको F seven general voucher use करना है। तो वो हम देखेंगे वन बाय वन सारे जो Vouchers है वो कैसे काम करते हैं, कैसे आप उसके अंदर एंट्री करोगे, वो सारी चीज़ हम समझेंगे। तो ये वीडियो में आपके लिए इतना ही। आगे वाली वीडियो में हम सारे वाउचर के बारे में वन बाय वन डिस्कस करेंगे।